Back to your own YouTube channel that is Doctor Pooja's Gynaepedia. हम डिस्कस कर रहे हैं अबाउट कॉन्ट्रासेप्शन। इसमें हम चार पार्ट्स डिस्कस कर चुके हैं about general introduction, barrier methods, combined oral contraceptive pill and progesterone only pills. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं about transvaginal rings and transdermal patches के बारे में। तो इसमें हम डिस्कस करेंगे अबाउट कि कितने टाइप के रिंग्स अवेलेबल हैं, रिंग्स एंड पैचेस का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ये कैसे काम करते हैं, इनकी कॉम्पोजिशन क्या है, इन्हें कैसे यूज़ करना चाहिए और उनके क्या एडवांटेजेस और एडवर्स इफेक्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे ट्रांसवैजाइनल रिंग्स के बारे में। ये दो टाइप्स के होते हैं। फर्स्ट इज कंबाइंड, जिसके अंदर ईस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन दोनों होता है। For example Nuva ring and Annovera ring. Second one is only progesterone containing ring, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ प्रोजेस्ट्रोन होता है। एग्जाम्पल इज प्रोजेरिंग। तो नुवा रिंग के बारे में अगर हम देखें तो ये सिलिकॉन का बना होता है एंड इसका डायमीटर जो होता है वो फाइव सेंटीमीटर के अप्रॉक्स होता है। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में रिंग्स की बात की जाए तो ये ओव्यूलेशन को इनिबिट करते हैं। कंपोजिशन ऑफ रिंग्स इज, इसके अंदर इथेनाइल ईस्ट्राडायोल जो होता है वो 15 माइक्रोग्राम होता है, plus etonogestrel is 120 microgram plus ethynylene vinyl acetate होता है। पर प्रोजेस्ट्रोन ओनली रिंग के अंदर टोटल प्रोजेस्ट्रोन जो है वो 1 ग्राम होता है, जो कि 10 मिलीग्राम पर डे की रेट से रिलीज होता है। तो हम रिंग्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं? रिंग्स जो होते हैं वो सिर्फ फ्री साइज़ में अवेलेबल होते हैं, तो इनकी मेजरमेंट्स या फिटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। रिंग्स को हम दो पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। First is for birth control, जो कि कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड के तौर पर। एक रिंग को हम थ्री थ्री वीक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं और इसे थ्री वीक्स के लिए यूज़ करना चाहिए एंड वन वीक जो है वो विदाउट रिंग रहना चाहिए, जिसके दौरान जो फीमेल है वो अपनी मेंसेस एक्सपेक्ट कर सकती है। रिंग्स का इंसर्शन का बेस्ट डे होता है डे वन ऑफ मेंसेस, पर इसे हम डे वन से डे फाइव ऑफ मेंसेस तक कभी भी इंसर्ट कर सकते हैं। अगर इस दौरान हम इसे इंसर्ट करते हैं तो कोई बैकअप या दूसरे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड की रिक्वायरमेंट साथ में नहीं होती है। पर अगर रिंग्स को मंथ में कभी भी अगर इंसर्ट किया जाता है, जिसको क्विक स्टार्ट मेथड बोलते हैं, तो इसमें हमें सेवन डेज बैकअप की रिक्वायरमेंट होती है। मतलब कि रिंग्स के साथ हमें सात दिन तक कोई और कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड जैसे कि कॉन्डम्स या फिर कोई और मेथड हमें यूज़ करना पड़ता है। अब हम देखते हैं कि वेजाइनल रिंग को हम कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले फीमेल को अपने हैंड्स वॉश कर लेने चाहिए, देन उसे एक कोई कंफर्टेबल पोजीशन चूज़ करनी चाहिए, फॉर एग्जांपल जो कि इन इमेजेस में दी हुई है। देन रिंग्स को हम दोनों अपोजिट साइड को हम प्रेस करते हैं, देन इसे हम वेजाइना में इंसर्ट करते हैं।
till the opening of the cervix. तो ऐसे इसे इंसर्ट किया जाता है। अगर रिंग जो होता है वो तीन घंटे से ज़्यादा रिमूव रहता है तो हमें दूसरा contraceptive method backup method seven days के लिए यूज़ करना चाहिए। और एक और इंपॉर्टेंट बात ये है कि ड्यूरिंग इंटरकोर्स रिंग्स को रिमूव करने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। तो सेकेंड यूज़ जो होता है रिंग्स का हम फॉर मीनोपोजल सिम्टम्स के लिए भी कर सकते हैं, जो कि three months means ninety days के लिए यूज़ करना चाहिए। Then हमें जो रिंग्स हैं उन्हें चेंज कर लेना चाहिए। Then another is Annovera ring, जो कि एक कंबाइंड रिंग है जिसके अंदर segesterone acetate and ethinyl oestradiol है। इसका एक एडवांटेज ये है कि जैसे नुवा रिंग को हम एक रिंग को एक मंथ के लिए यूज़ कर सकते हैं, पर एनोवेरा रिंग को हम एक साल के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारा था रिंग्स के बारे में। अब हम पढ़ते हैं अबाउट ट्रांसडर्मल पैचेस के बारे में। इसका एग्जाम्पल है ऑर्थोवेरा। इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन भी ट्रांसडर्मल वेजाइनल रिंग्स जैसा होता है। कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसके अंदर 20 microgram of ethinyl oestradiol plus 150 micrograms of norelgestromin होता है, जो कि नोर एस नोरजेस्टिमेट का एक मेटाबोलाइट होता है। पैचेस को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं? एक पैच को हम एक हफ्ते के लिए ही यूज़ कर सकते हैं, तो हमें इसे तीन हफ्ते तक यूज़ करना होता है एंड वन वीक जो है वो पैच फ्री रहता है, जिसके दौरान फीमेल अपना मेंसेस एक्सपेक्ट करती है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जैसे कि एक रिंग को हम एक मंथ के लिए यूज़ कर सकते हैं, पर एक पैच को हम यहाँ एक हफ्ते के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो एक मंथ में हमें तीन पैच यूज़ करने पड़ते हैं। एप्लीकेशन जो डे होता है बेस्ट वो डे वन ऑफ मेंसेस होता है और इसे हम day one to five of menses में यूज़ कर सकते हैं, जिसके दौरान बैकअप मेथड की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर हम इसे कभी भी अप्लाई करते हैं मंथ में तो सेवन डेज़ बैकअप मेथड की रिक्वायरमेंट होती है, जैसे कि रिंग्स के लिए होता है। पैचेस को अप्लाई करने के लिए आ, कुछ लोकेशंस हैं, जैसे कि अपर आउटर आर्म बाजू पर लगा सकते हैं, अपर टोर्सो कंधे पर लगा सकते हैं, बटक्स मतलब कि कूल्हे पर लगा सकते हैं, एब्डोमेन मतलब कि पेट पर लगा सकते हैं, पर हमें इसे ब्रेस्ट पर यूज़ नहीं करना चाहिए। अगर जो पैच है वो डिटैच हो जाता है, पर डिटैच रहता है लेस देन 24 आवर के लिए, तो कोई बैकअप मेथड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है और इसे हम रीअप्लाई कर सकते हैं। पर अगर पैच जो है वो 24 आवर से ज़्यादा डिटैच रहता है तो हमें सेवन डेज बैकअप मेथड की रिक्वायरमेंट होती है। अब हम डिस्कस करेंगे about advantages of rings and patches के बारे में। कॉमन एडवांटेजेस क्या है कि रिंग्स एंड पैचेस जो हैं वो इंटरकोर्स पर डिपेंडेंट नहीं होते हैं।
एंड जैसे कि पिल के अंदर हमें रोज़ याद रखना पड़ता है कि हमें पिल खानी है, वैसे ही रिंग्स और पैचेस के साथ नहीं होता है तो डेली कंप्लाइंस जो है वो रिक्वायरमेंट नहीं होती है। रिंग्स एंड पैचेस की बायोअवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। रिंग्स के अंदर एडवांटेज एक और ये है कि इसके अंदर ईस्ट्रोजन एक्सपोजर कम होता है, इसलिए ईस्ट्रोजन के जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं nausea vomiting breast tenderness and breakthrough bleeding के चांसेस इसमें कम होते हैं। On the other hand patches का एक एडवांटेज ये है कि ये लीवर मेटाबॉलिज्म को बाईपास करता है, इस वजह से ये कांस्टेंट हार्मोनल लेवल्स को प्रोवाइड करता है। Then adverse effects of rings are same as combined oral contraceptive pills but इसके अंदर एक एडिशनल एडवर्स इफेक्ट्स ये है कि जैसे कि रिंग्स को हम विजाइना में इंसर्ट करते हैं, इस वजह से ड्राइनेस और वेजाइनल डिस्चार्ज जिसको हम ल्यूकोरिया बोलते हैं, उनके चांसेस इंक्रीज हो जाते हैं। एंड रिंग्स एंड पैचेस हमें सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन से प्रोटेक्शन नहीं प्रोवाइड करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं adverse effect of patches. Patches को हमें सेंसिटिव स्किन या कोई स्किन की बीमारी होने पर नहीं लगाना चाहिए। एवरेज जो इस्ट्राडायोल की कंसंट्रेशन होती है वो ज़्यादा होती है than combined oral contraceptive in blood. इस वजह से रिस्क ऑफ वीनस थ्रोम्बोएम्बोलिज्म जो है वो पैचेस के साथ ज़्यादा होता है। तो so guys, this was my video on transvaginal rings and patches and hope you like my video and please do comment and tell me how can I improve my videos. Thank you so much for listening me.